Rajasthan के jaipur airport पर एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है। एयरपोर्ट के अंदर बिना जांच किए जाने को लेकर CISF के एक जवान और spicejet की महिला क्रू मेंबर के बीच पहले बहस हुई। बहस के दौरान महिला ने CISF जवान को थप्पड़ जड़ दिया। हालांकि अब इस मामले में एक और एंगल जुड़ गया है। spicejet के प्रवक्ता ने बताया कि CISF के जवान ने महिला को ड्यूटी के बाद अपने घर आने के लिए कहा था, इसलिए उनकी महिला कर्मी ने उसे थप्पड़ मारा। थप्पड़ मारने की घटना का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें ASI महिला को कुछ कहता है, तभी महिला पलटकर थप्पड़ मार देती है। बता दें, ASI को थप्पड़ मारने के आरोप में महिला को गिरफ्तार कर लिया है। पूरा मामला क्या है, आइए जानते हैं। जानकारी के अनुसार ये मामला सुबह करीब 4:40 के आसपास का है, जब ASI Giriraj Prasad Jaipur airport के व्हीकल गेट पर तैनात थे। उस वक्त spicejet की क्रू मेंबर अनुराधा रानी वहां पहुंची। ASI ने आगे बताया कि महिला एयरपोर्ट के अंदर एयर साइड से व्हीकल ले जाना चाहती थी, लेकिन उस गेट पर कोई CISF की महिला कर्मचारी नहीं थी, इसलिए उन्होंने अनुराधा को रुकने के लिए कहा, लेकिन अनुराधा रानी एयरपोर्ट में जल्दी जाने की जिद करने लगी। हालांकि ASI उन्हें बार बार कह रहा था कि महिला स्टाफ द्वारा जांच किए जाने के बाद एयरपोर्ट में एंट्री मिल जाएगी। इसी बात को लेकर दोनों में बहस होने लगी। बहस के दौरान ASI Giriraj प्रसाद ने कंट्रोल रूम में महिला स्टाफ को भेजने के लिए बोला। इसके बाद दो महिला स्टाफ गेट पर आ गई। अनुराधा रानी को समझाने लगी, लेकिन अनुराधा रानी इसी बीच ASI को थप्पड़ जड़ देती हैं। इसके बाद आरोपी महिला क्रू मेंबर को गिरफ्तार कर लिया गया है। jaipur airport पर हुए इस थप्पड़ कांड पर spicejet का भी रिएक्शन आ गया है। spicejet ने कहा कि जयपुर हवाई अड्डे पर हुई दुर्घटना बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन गेट पर एक केटरिंग वाहन को एस्कॉर्ट करते हुए उनके एयरलाइंस की महिला को CISF जवान द्वारा अनुचित भाषा का सामना करना पड़ा, जबकि हमारे क्रू मेंबर के पास भारत के नागरिक उड्डयन सुरक्षा नियामक bureau of civil aviation security द्वारा जारी वैध हवाई अड्डा प्रवेश पास था। इस मामले में spicejet के प्रवक्ता ने कहा है कि CISF के जवान ने महिला को ड्यूटी के बाद घर मिलने को कहा था। ऐसे में हमने तत्काल कानूनी कार्रवाई के लिए थाने में शिकायत दर्ज कर दी है। एयरलाइंस अपने कर्मियों के साथ दृढ़ता के साथ खड़ा है।
बता दें, CISF जवान की पहचान गिरिराज प्रसाद के रूप में हुई है। उन्होंने इस मामले में एयरपोर्ट पुलिस के थाने में केस दर्ज कराया। पीड़ित की शिकायत के बाद पुलिस ने तुरंत एक्शन लिया और महिला कर्मी अनुराधा रानी को हिरासत में ले लिया। गिरिराज प्रसाद ने रिपोर्ट दर्ज की, जिसमें कहा गया था कि क्रू मेंबर की बैक ऑफिस में ड्यूटी है। वो सुबह 4 बजे एयरपोर्ट पहुंची थी। इसी दौरान उनकी भी ड्यूटी एयरपोर्ट पर ही थी, जिस दौरान ये मामला हुआ।